जय हिंद दोस्तों, मैं Navneet Singh आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल JAIRAS पे। दोस्तों, स्ट्रेट यानी जलसंधियों के बारे में हम पढ़ रहे हैं और इसकी एक वीडियो आपको मिल चुकी है जिसमें मैं जिब्राल्टर स्ट्रेट तक, जिब्राल्टर जलसंधि तक मैं आपको बता चुका हूं। और जिब्राल्टर के बारे में मैं बताया हूं आपको कि ये अटलांटिक महासागर को भूमध्य सागर से जोड़ती है, मेडिटेरेनियन सी से जोड़ती है और स्पेन को मोरक्को से अलग करती है। ठीक, यहाँ तक हम कर चुके हैं। अब हम जिब्राल्टर स्ट्रेट से आगे बढ़ेंगे और मेडिटेरेनियन सी होते हुए इंडिया तक पहुंचेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं हम आज की अपनी क्लास को। <clears throat> देखिए, पिछली क्लास में हम यहाँ तक थे। ये है जिब्राल्टर जलसंधि, इधर स्पेन, इधर मोरक्को, इधर अटलांटिक महासागर और ये पूरा भूमध्य सागर। यहाँ तक हम कर चुके थे। अब इसके हम आगे पढ़ेंगे बढ़ेंगे और सबसे पहले देखेंगे बोनिफेसियो स्ट्रेट। ठीक, बोनिफेसियो स्ट्रेट, बोनिफेसियो जलसंधि। अब देखिए बोनिफेसियो किसको जोड़ता है और किसको अलग करता है। तो सबसे पहले हम देखें कि ये जो आइलैंड है इसका नाम है कोर्सिका, कोर्सिका आइलैंड, जिसका जो फ्रांस का है। और जबकि ये जो आइलैंड आपको दिख रहा है ये है सर्डीनिया, सर्डीनिया जो कि इटली का है। इधर आपको बैलियारिक सी दिख रहा है और इधर आपको टायरेनियन सी दिख रहा है। ठीक, अब बालियारिक सी को टायरेनियन सी से जोड़ने का जो काम करता है वही है बेनिफेसियो जलसंधि। ठीक, तो बेनिफेसियो जलसंधि जो कि ये है बेनिफेसियो जलसंधि कोर्सिका द्वीप को सर्डीनिया द्वीप से अलग करता है। यानी अगर हम देश के बारे में यहाँ देखें तो कोर्सिका फ्रांस का है और सर्डीनिया इटली का है। ठीक, यहाँ द्वीपों के रूप में फ्रांस और इटली अलग भी हो रहे हैं और बैलियारिक सी को टायरेनियन सी से जोड़ता है। ये बैलियारिक सी पूरा और ये टायरेनियन सी इनको अलग करता है, सॉरी जोड़ता है, बैलियारिक सी को टायरेनियन सी से जोड़ता है। ठीक, ये है <clears throat> बेनिफेसियो जलसंधि। अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट जलसंधि की ओर। अब देखिए ये जो आपको आइलैंड दिख रहा है ये ये है इटली का सिसली आइलैंड और ये पूरा ही इटली है, ये पूरा इटली। ठीक, अब देखिए ये सिसली आइलैंड और ये इटली, इधर टायरेनियन सी और इधर आयोनियन सी, टायरेनियन सी और आयोनियन सी। टायरेनियन सी और आयोनियन सी को जोड़ने वाली जो जलसंधि है वो मेसीना जलसंधि है।
मेसीना स्ट्रेट, ठीक, मेसीना स्ट्रेट। अब आप ध्यान रखिएगा, आपको याद रखना है क्या क्या इसमें, किसको जोड़ता है मेसीना जल संधि, तो टायरेनियन सी को आयोनियन सी से, टायरेनियन सी को आयोनियन सी से जोड़ता है। और इटली, ये मेन इटली है और ये इटली का सिसली आइलैंड है, तो इटली को सिसली आइलैंड से अलग करता है। ये आपको देख ध्यान रखना है मेसीना जल संधि के बारे में। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारा है, पहले आपको लोकेशन पता होना चाहिए। देखिए ये पूरा जो एरिया है ये एड्रियाटिक सी है, एड्रियाटिक सी, ये जो दिख रहा है आपको पूरा एरिया, ये एड्रियाटिक सी है, एड्रियाटिक सागर, ठीक। और इधर आपका आयोनियन सी है। एड्रियाटिक सी को आयोनियन सी से जोड़ने का काम करता है ओट्रेंटो स्ट्रेट, ओट्रेंटो जल संधि। अब देखिए ये एड्रियाटिक सागर, ये आयोनियन सी, और इसको जोड़ने का जो काम कर रहा है ओट्रेंटो जल संधि। ओट्रेंटो जल संधि एड्रियाटिक सी को आयोनियन सी से जोड़ रहा है, ठीक। और अलग किसको कर रहा है? इटली को बाल्कन से। इटली को, ये बाल्कन एरिया है, ठीक, हिस्ट्री में आप पढ़े होगे, तो इटली को बाल्कन से अलग करता है, ये ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। इसके बाद ये देखिए, ये है एजियन सी, ये पूरा है एजियन सी, और यहां पर है मरमरा सी, मरमरा सागर, मरमरा सी, ठीक। और इधर है आपका ये पूरा जो दिख रहा है आपको, ये ब्लैक सी, ये ब्लैक सी, काला सागर। तो अगर बात की जाए एजियन सागर को, एजियन सागर को मरमरा सागर से जोड़ने का काम कौन करता है? तो एजियन सागर को मरमरा सागर से जोड़ता है दार्देनेलीज जल संधि। तो ये जो जल संधि है वो है दार्देनेलीज जल संधि, दार्देनेलीज जल संधि, ठीक। और याद रखिएगा ये इटली का अनातोलिया वाला पार्ट है, ये इटली का, सॉरी तुर्की, इटली में बोल दिया, तुर्की, ये तुर्की का अनातोलिया का पार्ट है इधर, ठीक। और इधर तुर्की का इस्तांबुल पार्ट है। तो कुल मिला के तुर्की के अनातोलिया को तुर्की के इस्तांबुल से अलग करता है दार्देनेलीज जल संधि। और जोड़ किसको रहा है? एजियन सागर को मरमरा सागर से। एजियन सागर ये है और ये है मरमरा सागर, और जोड़ रहा है एजियन सागर को मरमरा सागर से दार्देनेलीज जल संधि। नाम इतना अच्छे अच्छे हैं कि आपको बोलने में आपकी जीभ लड़खड़ा जाए। तो दार्देनेलीज जल संधि।
एजियन सागर को, एजियन सागर को मरमरा सागर से जोड़ती है। अब आगे बढ़ते हैं, एजियन मरमरा हो गया। इसके बाद मरमरा सागर को ब्लैक सी से, मरमरा सी को ब्लैक सी से, यानी मरमरा सागर को ब्लैक सागर से, काला सागर से जोड़ने का काम करता है बास्पोरस। ये जो जलसंधि है ये है बास्पोरस, Bosporus Strait, Bosporus जलसंधि। अब ध्यान रखिए, मरमरा सागर को काला सागर से जोड़ रहा है बास्पोरस, और अलग किसको कर रहा है? तुर्की के अनातोलिया को तुर्की के इस्तांबुल से। ये तुर्की का इस्तांबुल वाला पार्ट और ये तुर्की का अनातोलिया वाला पार्ट, ठीक। तो बास्पोरस जलसंधि मरमरा सागर को काला सागर से जोड़ता है और तुर्की के अनातोलिया को तुर्की के इस्तांबुल से अलग करता है। अब आगे बढ़ते हैं। आगे ये देख रहे हो आप, ये है एजोव सागर, ये है एजोव सागर। और ध्यान रखिएगा ये एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, AZOV, क्योंकि इस समय यहां पर चल रही है लड़ाई, युद्ध चल रहा है रसिया और यूक्रेन के बीच, ठीक। तो एग्जाम के लिए इस बार इंपॉर्टेंट होगा। ये है क्रीमिया, ये है क्रीमिया, ये है आप देख रहे हो पूरा काला सागर, और ये है एजोव सागर, ठीक। अब एजोव सागर को काला सागर से जोड़ने का काम करता है कर्च, कर्च जल संधि। ये जो जोड़ रहा है, ये जो कर रहा है, ये है कर्च जल संधि। तो कर्च जल संधि काला सागर को एजोव सागर से जोड़ता है और क्रीमिया को रसिया से अलग करता है। ये देखिए क्रीमिया, और इधर ये जो पार्ट है ये रसिया का है, इस क्रीमिया को रसिया से अलग करता है कर्च जल संधि, ठीक। तो इधर का पार्ट तो हो गया। अब हम चलते हैं साउथ की ओर और दूसरे मैप के सहारे चलते हैं। चलिए अब हम आते हैं, आपको अभी देखिए ये पूरा भूमध्य सागर था और भूमध्य सागर के क्षेत्र में कितनी jalsandhiyan थी ये आपको पता चल गया। अब एक चीज देखिए कि अगर यूरोपियन को भारत की ओर आना है, इधर आपका भारत पड़ेगा, अगर हम इस मैप में देखें तो आपको और आसानी से समझ में आएगा। अगर यूरोपियंस को इधर से भारत की ओर आना है तो आप देखिए पूरा अफ्रीका महाद्वीप का चक्कर लगा के आना पड़ता था भारत की ओर अगर आना है तो, ठीक, या South Asia, South East Asia की ओर इधर से अगर जाना है, इधर से अगर अटलांटिक महासागर होके, तो पूरा अफ्रीका महाद्वीप का चक्कर लगाना पड़ता था। इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए इजिप्ट में, ये मिस्र है, मिस्र में एक नहर बनाई गई जिसका नाम है स्वेज कैनाल, स्वेज नहर। अब देखिए ये जो भाग दिख रहा है ये, ये है लाल सागर, रेड सी, रेड सी, और ऊपर ये है मेडिटेरेनियन सी, भूमध्य सागर। ये आपको दिख रहा पार्ट, ये पूरा भूमध्य सागर है। और ये पार्ट जो दिख रहा है ये, इसका नाम है सिनाई पेनिनसुला, सिनाई प्रायद्वीप। और इसी सिनाई प्रायद्वीप में ही बना है आपका स्वेज कनाल, स्वेज नहर। अब देखिए किस देश का भाग है, तो इजिप्ट का भाग है, मिस्र का भाग है। तो स्वेज नहर, ये है स्वेज नहर। अब स्वेज नहर आप देखिए भूमध्य सागर को लाल सागर से जोड़ रही है। ये किसको जोड़ रही है? मेडिटेरेनियन सी को रेड सी से, भूमध्य सागर को लाल सागर से जोड़ रही है। ठीक, अब एक चीज ध्यान रखना है कि इसमें बंदरगाह भी है और कुछ झील भी है। सबसे पहले अगर इस स्वेज नहर को मैं ऐसे बना लूं आपको समझाने के लिए, तो स्वेज नहर का इधर उत्तर वाला पार्ट और इधर दक्षिण वाला पार्ट, ठीक, तो दो पार्ट। तो स्वेज नहर के उत्तर में पोर्ट सईद है, पोर्ट सईद, पोर्ट सईद, और स्वेज नहर के दक्षिण में पोर्ट स्वेज है, पोर्ट स्वेज, यानी यहां पर पोर्ट सईद और यहां पर पोर्ट स्वेज। अब इसमें ढेर सारी झीलें हैं, इसी स्वेज नहर में ढेर सारी झीलें हैं और आपको याद होना चाहिए क्योंकि एग्जाम में पूछा जा सकता है। सबसे पहले लेक तिमसा, तिमसा, लेक तिमसा एक, उसके बाद है लेक बिटर, वैसे ग्रेट बिटर लेक कहा जाता है, ग्रेट बिटर लेक। उसके बाद ये जो झील है ग्रेट बिटर लेक, ठीक, ग्रेट बिटर झील। उसके बाद उसके नीचे है लिटिल बिटर लेक, ठीक, लिटिल बिटर लेक यानी स्वेज नहर में अगर हम उत्तर से दक्षिण आए तो सबसे पहले मिलेगा आपको Port Suez, sorry Port Said, उसके बाद तिमसा झील मिलेगी, उसके बाद लेक ग्रेट बिटर मिलेगा, उसके बाद लेक लिटिल बिटर मिलेगा, उसके बाद पोर्ट स्वेज मिलेगा। ठीक, ये सीक्वेंस आप याद रखिएगा और एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है कि इन झीलों में से कौन कहाँ पर है। ठीक, तो पूछा जा सकता है निम्नलिखित में से कौन सी झील स्वेज नहर में है या ये झील कहाँ पर है, तो ये आपको ध्यान रखना चाहिए। तो आपको पता चल गया कि ये स्वेज नहर है, ये स्वेज नहर है जो कि इजिप्ट यानी मिस्र में है, भूमध्य सागर को लाल सागर से जोड़ती है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। देखिए अभी तो आपको पता चल गया कि ये रेड सी है, लाल सागर है, और ये जो एरिया जो दिख रहा है ये, ये है Gulf of Aden, Gulf of Aden. लाल सागर को अदन की खाड़ी से, लाल सागर को अदन की खाड़ी से जोड़ने का जो काम करता है उसका नाम है बॉब अल-मंदेब जलसंधि। बॉब अल-मंदेब जलसंधि, बॉब अल-मंदेब स्ट्रेट। ठीक, तो ध्यान रखिएगा लाल सागर को अदन की खाड़ी से जोड़ने का काम करता है बॉब अल-मंदेब। अब अलग किसको करता है ये भी तो एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो ध्यान रखिएगा यहाँ एक देश है जिबूती, यहाँ देश है जिबूती और इधर आपको दिख रहा होगा यमन। ठीक, तो ये है यमन और यहाँ एक देश है जिबूती। तो जिबूती को यमन से अलग करता है और लाल सागर को अदन की खाड़ी से जोड़ता है बॉब अल-मंदेब जलसंधि। चलिए अब हम इसके आगे बढ़ते हैं और अफ्रीका महाद्वीप के साउथ में आते हैं, उसके बाद फिर हम नॉर्थ में चलेंगे। अब ये देखिए ये है मेडागास्कर आइलैंड, ठीक, और ये जो देश है मोजाम्बिक देश है, और ये पूरा इंडियन ओशन, हिंद महासागर, और ये है भूमध्य रेखा, तो भूमध्य रेखा के दक्षिण, दक्षिणी हिंद महासागर। ठीक, अब मेडिटेरेन सॉरी इंडियन ओशन में मोजाम्बिक को मेडागास्कर से अलग करने का काम करता है मोजाम्बिक चैनल, मोजाम्बिक चैनल। ठीक, ये मोजाम्बिक चैनल है और कहाँ है स्थित, तो दक्षिणी हिंद महासागर में है। तो मोजाम्बिक चैनल है ये दक्षिणी हिंद महासागर में स्थित है और मेडागास्कर को मोजाम्बिक देश से अलग करता है, ये ध्यान रखिएगा आप लोग। इसके बाद हम साउथ, साउथ से दोबारा नॉर्थ की ओर आते हैं और ये एरिया देखिए, ये है गल्फ ऑफ पर्सिया।
गल्फ ऑफ पर्सिया यानी फारस की खाड़ी, और ये है गल्फ ऑफ ओमान, ओमान की खाड़ी, Gulf of Oman, Gulf of Oman, Oman की खाड़ी। अब गल्फ ऑफ पर्सिया को, फारस की खाड़ी को ओमान की खाड़ी से बहुत ही इंपॉर्टेंट जल संधि रेगुलर पूछा गया एग्जाम में, हरमुज जल संधि, हरमुज जल संधि, हरमुज जल संधि। अब ये देखिए, फारस की खाड़ी को ओमान की खाड़ी से जोड़ने का काम कर रहा है ये जो जलसंधि है वो हरमुज जलसंधि। और अलग किसको कर रहा है? अब देखिए, ओमान को ईरान से अलग कर रहा है। ओमान को ऊपर वाला पार्ट जो है ये ईरान है और यहाँ टॉप पे है ओमान। तो ओमान को ईरान से अलग कर रहा है हरमुज जलसंधि और जोड़ किसको रहा है? गल्फ ऑफ पर्सिया को गल्फ ऑफ ओमान से, फारस की खाड़ी को ओमान की खाड़ी से जोड़ रहा है। चलिए अब हम चलते हैं अपने देश भारत की ओर और यहाँ देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें। देखिए भारत आपको दिख रहा है, अब ध्यान दीजिएगा आप लोग यहाँ पे देखिए है, मान लीजिए यहाँ पर मालदीव है, मालदीव है, ठीक, और ऊपर लक्षद्वीप है। अब मालदीव को लक्षद्वीप से अलग किया जाए तो कौन करता है? अब ध्यान दीजिए, ये है eight degree channel, eight degree channel, eight degree channel. और लक्षद्वीप का एक बड़ा द्वीप है जिसका नाम है मिनिकोय, ठीक। तो मिनिकोय द्वीप जो कि लक्षद्वीप का है, मिनिकोय द्वीप को मालदीव से अलग करने वाला चैनल जो है वो है एट डिग्री चैनल। क्योंकि एट डिग्री लैटिट्यूड आठ अंश अक्षांश रेखा के समानांतर है, इसलिए कहा जाता है एट डिग्री चैनल। बात क्लियर? अब एक है नाइन डिग्री चैनल, ठीक, nine degree channel, nine degree channel. अब देखिए ये है मिनिकोय और ऊपर है लक्षद्वीप।
अगर आपसे पूछा जाए कि मिनिकोय द्वीप, मिनिकोय द्वीप को लक्षद्वीप से कौन सा चैनल अलग करता है, तो 9 डिग्री चैनल, 9 डिग्री चैनल मिनिकोय द्वीप को लक्षद्वीप से अलग करता है। ठीक, अब इसके बाद हम पाक स्ट्रेट के बारे में देखेंगे और उसके बाद हम 10 डिग्री चलेंगे। वैसे तो हमें जाना चाहिए था 8, 9 फिर सीधे 10 पे, लेकिन रास्ते में हमको मिल जाता है पाक स्ट्रेट, पाक जलसंधि, इसलिए हम पाक जलसंधि को पहले देखेंगे। देखिए ये पूरा हमारा है बंगाल की खाड़ी। ये जो भाग देख रहे हो आप, ये गल्फ ऑफ पाक, पाक की खाड़ी, गल्फ ऑफ पाक, ठीक। और इधर है ये मन्नार की खाड़ी, गल्फ ऑफ मन्नार, ठीक। और इधर ये पूरा है बे ऑफ बंगाल, ये बंगाल की खाड़ी। अब यहां से जो क्वेश्चन आता है उस पर बहुत ध्यान रखने की जरूरत है, बच्चे यहां गलती कर देते हैं। देखिए पहले क्या है, पाक की खाड़ी, गल्फ ऑफ पाक, और ये है बंगाल की खाड़ी, और ये जो है स्ट्रेट जिसका नाम है पाक स्ट्रेट, ठीक, पाक स्ट्रेट, पाक जलसंधि। तो पाक जलसंधि गल्फ ऑफ पाक यानी पाक की खाड़ी को बंगाल की खाड़ी से जोड़ता है, ठीक। अब इस पाक स्ट्रेट के माध्यम से आप पाक जल, पाक की खाड़ी होते हुए मन्नार की खाड़ी में भी आ जाओगे, ठीक। क्वेश्चन जब पूछा जाता है पेपर में तो पहला ऑप्शन हुआ कि पाक जलसंधि जोड़ता है पाक की खाड़ी को बंगाल की खाड़ी से, पाक की, ए, पाक की खाड़ी को मन्नार की खाड़ी से, या बंगाल की खाड़ी को मन्नार की खाड़ी से। आपको ध्यान रखना है पाक की खाड़ी को बंगाल की खाड़ी से जोड़ता है, क्योंकि सबसे सही आंसर जो होगा वो पाक की खाड़ी को बंगाल की खाड़ी से। अगर ये नहीं दिया है तब आप कर सकते हो मन्नार की खाड़ी को बंगाल की खाड़ी से, ठीक। लेकिन बंगाल की खाड़ी को तो रहना ही रहना है। और यही वो पाक स्ट्रेट है जहां पर तमिलनाडु से बहने वाली एक नदी है बैगई, इसी में गिरती है। और भी ढेर सारी नदियां गिरती है, लेकिन बैगई एक इंपॉर्टेंट नदी है जो पाक की खाड़ी में ही गिरती है, पाक जलसंधि में ही गिरती है। तो ये देख लिए आप लोग। अब हम चलेंगे पाक स्ट्रेट, पाक जल संधि के बाद अंडमान निकोबार द्वीप समूह। ये हमारा अंडमान निकोबार द्वीप समूह है जो बंगाल की खाड़ी में स्थित है। इधर ये बंगाल की खाड़ी और अंडमान निकोबार द्वीप समूह के पूरब की ओर अंडमान सागर, ठीक। तो ध्यान रखना है आपको कि अंडमान निकोबार द्वीप समूह बंगाल की खाड़ी में स्थित है, न कि अंडमान सागर में। ठीक, चलिए हम एक मैप के माध्यम से यहाँ पर जो जलसंधियाँ हैं उसको देखते हैं। हम अभी देखे हैं एट डिग्री चैनल लक्षद्वीप को मिनिकोय द्वीप से अलग करता है, नाइन डिग्री चैनल मिनिकोय को, सॉरी एट डिग्री चैनल जो है मालदीव को मिनिकोय द्वीप से अलग करता है और नाइन डिग्री चैनल जो है मिनिकोय को लक्षद्वीप से अलग करता है। अब हमें टेन डिग्री पे आना है। ठीक, तो टेन डिग्री अंडमान निकोबार द्वीप समूह में है और टेन डिग्री देखिए इस चित्र को मैं ऊपर करूं, ये पूरा हमारा अंडमान निकोबार द्वीप समूह है। इसमें दो ग्रुप, दो बड़े ग्रुप, एक अंडमान ग्रुप और एक Nicobar group, Andaman island group और निकोबार आइलैंड ग्रुप। और ये जो टेन डिग्री चैनल है वो अंडमान को निकोबार से अलग करता है। अगर पूछा जाए अंडमान द्वीप समूह को निकोबार द्वीप समूह से कौन अलग करता है, तो ध्यान रखिएगा टेन डिग्री चैनल। लेकिन और स्पेसिफिक हो जाए तो कार निकोबार को लिटिल अंडमान से, छोटा अंडमान से अलग करने वाला काम करता है टेन डिग्री चैनल। ये ध्यान रखिएगा, ये क्वेश्चन दो तरीके से आ सकता है एग्जाम में कि अंडमान द्वीप समूह को निकोबार द्वीप समूह से कौन अलग करता है, तो टेन डिग्री चैनल। दूसरा ये क्वेश्चन पूछ सकता है और स्पेसिफिक हो सकता है पेपर बनाने वाला, तो पूछ सकता है कि कार निकोबार को लिटिल अंडमान से कौन अलग करता है, तो टेन डिग्री चैनल। अगर हम इसके बाद और उत्तर में जाएं तो आपको मिलेगा दक्कन पैसेज। ठीक, और दक्कन पैसेज अलग करता है लिटिल अंडमान को साउथ अंडमान से, लिटिल अंडमान को साउथ अंडमान से। ठीक, ये, ये भाग जो दिख रहा है आपको ये है साउथ अंडमान। ठीक, उसके बाद मध्य अंडमान, उसके बाद नॉर्थ अंडमान। ठीक, तो जो दक्कन पैसेज है वो अलग करता है लिटिल अंडमान को साउथ अंडमान से। अच्छा, एक चीज और यहां ध्यान रखने की बात है कि जोड़ते किसको हैं, तो बंगाल की खाड़ी को अंडमान सागर से। इधर क्या है, अंडमान सागर है, इधर क्या है, बंगाल की खाड़ी है, तो बंगाल की खाड़ी को अंडमान सागर से जोड़ते हैं, चाहे वो टेन डिग्री चैनल हो, चाहे वो दक्कन पैसेज हो। और ऊपर चलते हैं तो देखिए ये है Coco island, Coco sorry Coco channel, और यहां इसके ऊपर है Coco island. Coco island, Coco island basically Myanmar का है।
Coco island basically Myanmar का है। तो कोको द्वीप, ये है कोको द्वीप। कोको द्वीप को उत्तरी अंडमान से, कोको द्वीप को उत्तरी अंडमान से अलग करने वाला चैनल है कोको चैनल, ये ध्यान रखिएगा। और कोको किसका है? म्यांमार का है। उत्तरी अंडमान किसका है? भारत का है। जोड़ किसको रहे हैं? बंगाल की खाड़ी को अंडमान सागर से। ठीक, चलिए अब हम साउथ की ओर बढ़ते हैं। अब देखिए ये है सोम्बेरो चैनल। सोम्बेरो चैनल जो है वो कच्छल द्वीप को लिटिल निकोबार द्वीप से अलग करता है। देखिए ये है कच्छल द्वीप और ये है little Nicobar island, little little Nicobar द्वीप। ठीक, तो सोम्बेरो चैनल कच्छल द्वीप को लिटिल निकोबार यानी छोटा निकोबार द्वीप से अलग करता है। जोड़ता किसको है? बंगाल की खाड़ी को अंडमान सागर से। ठीक, इसके बाद साउथ में ग्रैंड पैसेज, ग्रैंड पैसेज। ठीक, अब ग्रैंड पैसेज और इधर देखेंगे तो आपको मिलेगा सुमात्रा, और थोड़ा सा नीचे ज्यादा ऊपर हो गया, ये है सुमात्रा। ठीक, तो ग्रेट निकोबार को सुमात्रा से अलग करता है ग्रैंड पैसेज। ग्रेट निकोबार को सुमात्रा से अलग करता है ये सुमात्रा जो कि इंडोनेशिया का है। ठीक, तो ग्रैंड पैसेज ग्रेट निकोबार को सुमात्रा से अलग करता है और जोड़ता किसको है? सिंपल सी बात है, इधर बंगाल की खाड़ी और इधर अंडमान सागर। तो बंगाल की खाड़ी को अंडमान सागर से जोड़ने का काम करता है ग्रैंड पैसेज, और अलग किसको करता है? ग्रेट निकोबार को सुमात्रा से। अब इसके आगे है मलक्का जल संधि, और मलक्का जल संधि के बारे में हम अगली क्लास में पढ़ेंगे, क्योंकि यहां से हम मलक्का जल संधि से आगे बढ़ते हुए इंटर कर जाएंगे। देखिए इसके बाद यहां से हम आगे बढ़ेंगे, हम यहां तक आ चुके हैं, यहां तक हमारी कहानी पूरी हो चुकी है। यहां से जब हम आगे बढ़ेंगे तो ये है मलक्का जल संधि। ठीक, अब मलक्का जल संधि से के बाद हम पूरा पैसिफिक ओशियन के बारे में देखेंगे कौन कौन सी jalsandhiyan हैं, तो हम मलक्का जल संधि से नेक्स्ट वीडियो में आपसे डिस्कस करेंगे। तो चलिए इसी के साथ आज की क्लास में समाप्त करना चाहता हूं, लेकिन हाँ, आप इसे मैप में बना के याद रखिएगा, क्योंकि सिर्फ वीडियो देखने से आपको याद नहीं होगा। आप जिस सीक्वेंस में मैं बताया हूं उस सीक्वेंस में मैप में मेंशन कीजिएगा और याद रखिएगा। और अगर मेरी क्लास आपको अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा ताकि मेरी मेहनत सफल हो पाए। इसी के साथ मैं आज क्लास समाप्त करता हूँ। जय हिंद।